सबसे पहले आप वो नंबर लो जो आपकी डेट ऑफ बर्थ में नहीं है। यहाँ पे राहु, केतु, शनि, मंगल कुछ नहीं लाना है। रिपीटेशन किसी भी चीज की हो वो खराब होती है। कहते हैं ना अधिकता हर चीज की खराब है।
बिल्कुल सही है।
अगर आपके नंबर में रिपीटेशन है तो आप,
ओ
एक नंबर होता है सन का, एक नंबर होता है एक्सप्रेशन कम्युनिकेशन का। अगर आप अभिव्यक्ति के काम में हैं, बोलने के काम में हैं और आपके पास डेट ऑफ बर्थ में वन नहीं है तो आप मोबाइल नंबर में लेके आएंगे तो आपको फायदा होगा। सो नंबर टू मून का है, अगर ज्यादा रिपीटेटिव है तो रिश्तों में खासकर प्रॉब्लम होती है। This science is creating the balance.
Balance of आपकी date of birth and mobile number. हमें बस कोशिश ये करनी है कि जो ये नंबर है पूरा सर्कल हो, इसमें सारे नंबर हो, लेकिन इनमें से किसी बहुत फेमस लोगों का है, रविन्द्रनाथ टैगोर जी का भी आपने मेंशन किया है, कैटरीना कैफ, महेंद्र सिंह धोनी, करण जौहर, सबके साथ है।
इनका सबका नंबर सात है। जिसके भी नंबर में आठ है, मतलब डेट ऑफ बर्थ में या मोबाइल में, वो हंड्रेड परसेंट पैसा कमा पाएंगे, जिंदगी में खाली नहीं रहेंगे। और भगवान ने आपके लिए सब कुछ सोचा हुआ है, ऐसे सोच लो।
मोदी जी का नंबर एट है।
मोदी जी का नंबर एट है, लेकिन उनके पास एट नंबर इनडायरेक्ट है।
हम्म, ओके।
लाइक उनका डेट ऑफ बर्थ है सेवनटीन सितंबर नाइनटीन फिफ्टी, तो इनडायरेक्ट डेट है वन इन सेवन। तो उन्होंने पैसे को आज तक मैं ये बोल रही हूँ, जिंदगी में अगर आपने वीआईपी नंबर लिया है तो आप
इस किताब के माध्यम से लोग अपना लोशु ग्रिड खुद बना पाएंगे और वो सब अपने मोबाइल नंबर को उसके साथ बैलेंस भी कर सकते हैं।
जी बिल्कुल भी। जो numerologist है वो आपकी date of birth Lo Shu grid में डालता है, उससे देखता है आपकी लाइफ में चल क्या रहा है, आपकी हेल्थ कैसी होगी, आपकी वेल्थ कैसी होगी, आपकी लाइफ में कौन सा समय क्या करना है, ये सिर्फ लोशु ग्रिड से पता चल जाता है। ये जो पॉडकास्ट है, जो ये देख रहा है, उसकी जिंदगी में पक्का बदलाव आना है।
हेलो दोस्तों, Readers Books Club के एक और जोरदार पॉडकास्ट में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हमारे साथ एक और बहुत ही खास पर्सन है। इनके साथ हमने Law of Attraction पर एक बहुत पहले एक पॉडकास्ट किया था और क्योंकि आपकी डिमांड थी और शायद ये वक्त बहुत सही है उनको दोबारा से अपने पॉडकास्ट पर बुलाने का, ताकि हम कुछ और डीप इंसाइट के बारे में बात कर सके। ये Numerology एक्सपर्ट हैं, एस numerologist हैं, टेरो कार्ड रीडर हैं, पच्चीस साल से Numerology के बारे में सिखा रही हैं, सोशल मीडिया पर छाई हुई हैं, हर जगह Numerology के पॉडकास्ट पर हर जगह मिल रही हैं ये। I am sure आपने इनको जरूर देखा होगा। तो Dr Seema Midha जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
तहे दिल से आपका शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि मैंने जब से आपका पहली बार मैनिफेस्टेशन वाला जो आ, सुबह मॉर्निंग क्लास अटेंड करी, फर्स्ट बैच, सो मुझे ये लगता है कि मैंने ये सोचा था कि मैं अपनी नई किताब को ओपनिंग आपके हाथों से ही करूँ, और मुझे ये लगा कि इतनी जल्दी एफर्मेशन, इतनी जल्दी सब कुछ पूरा होता है।
अच्छा, ओके। <laughs> अरे thank you ma'am, thank you.
वो जो आप मैजिक मैजिक करते हो ना, वो मैजिक की तरह ही हो जाता है।
<laughs>
सो, आपको याद हो तो मैंने पिछली बार मैं आई थी तो मैं बोल रही थी कि I have meeting day after tomorrow my publisher, और वो मिले, बात हुई, वापस से किताब बनी, because किताब मार्केट से चली जा चुकी थी, इतना ज़्यादा पॉपुलर बुक थी।
हाँ हाँ, हम्म,
उसके बाद हमने सोचा कि अब 24-25 साल के बाद ला रहे हैं तो हम कुछ ऐसा दें सबको जैसे आपकी ख्वाहिश पूरी हो, जिससे आप अपने नंबर को आप खुद से ठीक कर पाए। और साथ में जो इतनी सारी भ्रांतियां हैं, तरह तरह की वीडियोस देख के जो आपके सवालों में कंफ्यूजन आता है, आज इस पॉडकास्ट के माध्यम से मैं आप सभी का कंफ्यूजन दूर करने यहाँ पे आई हूँ। And thank you so much from inner core of my heart कि आपने मुझे Readers Book Club के ऊपर लाकर, like it's a honour for me.
अरे थैंक यू मैम, क्योंकि हमारे लिए भी बहुत आ, बहुत बड़ी बात है, क्योंकि मुझे याद है जब मैं लास्ट टाइम आपसे मिला था तो मेरा नाम अलग था और उसके आपसे मिलने के बाद <laughs> मेरा नाम बदला, नाम की स्पेलिंग्स बदली और मैंने खुद बहुत सारे बदलाव देखे।
जी।
उससे पहले मैंने कभी सोचा नहीं था इसके बारे में, ऑनेस्टली कभी नहीं सोचा था कि मैं कभी अपना नाम बदलूंगा, ये ऐसा आइडिया भी नहीं आया था।
हम्म
फिर जब हम बैठे और बात की और उस दिन के बाद से मैं खुद अपनी लाइफ में बहुत सारे बदलाव देख पा रहा हूँ, चाहे वो फिजिकली, मेंटली, फाइनेंशियली, हर तरह से मुझे महसूस हुआ कि ग्रोथ है। तो मैं हमेशा से चाहता था, मैंने आदर को भी बोला कि मैम को जल्दी से दोबारा से लेकर आएंगे ताकि कुछ अच्छी और भी चीज़ें हम डिस्कस कर सकें आपके साथ। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये इससे अच्छा मौका नहीं हो सकता कि आपका, आपकी किताब का लॉन्च है और आप हमारे माध्यम से, हमारे प्लेटफॉर्म के माध्यम से अपनी किताब के बारे में लोगों को और बताएंगे, क्योंकि ये जो हमारा पूरा चैनल है किताबों के बारे में ही है।
जी very nice. So I am so lucky to be on this platform. और मैंने कभी ज़िंदगी में भी नहीं सोचा था कि मैं ऐसे यहाँ पर आकर बुक लॉन्च करूँगी। मेरे को ये लगता है कि एनर्जी, पोटेंशियल सबके अंदर है। जितने लोग हमें देखते हैं, आपके पॉडकास्ट देखते हैं, आपका नाम लेते हैं, लाइक पूरी दुनिया से लोग मुझे कॉल करते हैं। और मुझे ये लगता है कि वाकई में एनर्जी सबके अंदर है, पोटेंशियल सबके अंदर है, बस थोड़ा सा चैनलाइज करो। चैनलाइज भी तब होती है जब राइट समय आया होता है। जैसे तब तक हमें वो चीज़ पता ही नहीं चलती, तब तक हमें वो वर्ड नहीं आता। जैसे कोई हमें अनजाने जाने भी, जैसे कोई एक वर्ड के बारे में बात करता है तो हम उसको गूगल करके देखते हैं, तो हमें समझ आता है कि थैंक यू या पूरी दुनिया में थैंक यू को यूज़ किया जाता है, पूरी दुनिया में एफर्मेशन को यूज़ किया जाता है। लाइक बड़े से बड़े सेलिब्रिटी या नॉर्मल लोग जो घर में हमारे एंसेस्टर्स भी इन सब चीज़ों को यूज़ करते थे, जो आज डॉक्यूमेंटेशन में आई हैं और हम सब इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हंड्रेड परसेंट एनर्जी जो है, जो आज हमारा पॉडकास्ट देखने वाले हैं, सबके अंदर है और आप अपनी एनर्जीज को खुद से ठीक कर सकते हो, इस बात की गारंटी हम दोनों देते हैं। क्यों?
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। तो शुरुआत पहले आपकी बुक से करते हैं और बुक को बुक के ओपनिंग के साथ करते हैं और देखते हैं कि इस किताब में ऐसा क्या है जो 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 थैंक यू जो लोगों को उनकी लाइफ को बदलने में बहुत ज्यादा हेल्प करेगा।
जी। हाँ, ये आप खोलो। हाँ जी बिल्कुल।
This is so good, nice.
<laughs> विश्व की पहली पुस्तक mobile numerology by doctor Seema Midha.
Wow, thank you
Amazing amazing guys
and thank you so much for opening my book, launching my book on your channel.
thank you ma'am thank you so much ये हमारे लिए डेफिनेटली बहुत बड़ी बात है।
हाँ।
और आई एम श्योर क्योंकि जब हमने लास्ट टाइम भी Mobile Numerology के बारे में बात की थी तो बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात हुई थी।
जी।
आई एम श्योर आज कुछ और भी बातें हम करेंगे।
जी।
वो क्योंकि मैं चाहूँगा कि वो चीज़ें भी हम थोड़ा सा रिपीट करें, क्योंकि बहुत सारे लोग हो सकते हैं इन्होंने वो वाला पुराना पॉडकास्ट नहीं देखूँगा, हालांकि मैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा आपको देखने के लिए।
जी।
लेकिन मतलब आपने जैसे आप टैरो कार्ड के ऊपर भी बहुत बात करते हो, Numerology के बहुत सारे एस्पेक्ट पे भी बात करते हो, तो Mobile Numerology का बोला जाता है कि आप क्रिएटर भी हो, आप ही ने बनाई है इंडिया में Mobile Numerology, आप ही लेकर आए हो, तो ये आपने क्यों सोचा कि Mobile Numerology पर बात क्यों कर?
जी। जी। एक्चुअली uh, मैं बहुत सारे शोज़ कर रही थी टीवी का, खुद का मेरा शो आ रहा था उस समय में, और शो करते करते बहुत सारे लोग जब कॉल करते थे, इनफैक्ट मैं वो आज स्पाइरल बाइंडिंग भी लेके आने वाली थी आप लोगों को दिखाने के लिए, लाइक आई क्लिक पिक्चर्स और मैं आपको दिखाऊंगी कि इतने बड़े बड़े स्पाइरल बाइंडिंग्स हैं, मतलब मोर देन वन लाख लोगों के नंबर्स पर रिसर्च करके आइडिया कैसे आया, जब उनका नंबर आता था, मेरा नंबर ये है, मेरी समस्या ये है, प्लीज़ मैम कार्ड से देख के बताओ, लाइव शो होते थे। तो जब वो इतने सारे नंबर्स देखे तो ये देखा गया कि कॉमन नंबर से प्रॉब्लम्स आ रही है।
ओके ओके
जैसे आपको कोई चीज़ डिफरेंट दिखने लग जाए तो आपको समझ आता है। तो एक पब्लिशर मेरा शो देखा करते थे, तो उन्होंने बोला आप तो एकदम एक्यूरेट बोल रहे हो, आपको कभी रियलाइज हुआ कि हम इस पे किताब कर सकते हैं? ही मेड मी रियलाइज कि इस पे हम किताब कर सकते हैं।
okay
फिर हमने एक बार बैठे, हमने चर्चा की कि क्या क्या ऐसे टॉपिक्स होने चाहिए, क्या रिसर्च में इनकलकेट करना चाहिए, तो आज से हम इसको लिखना शुरू करें और कैसे करें। तो मेरा ये कहना मतलब है कि हमने उस समय में ऐसा सोचा नहीं था कि इस टॉपिक पे इतनी बड़ी किताब हो जाएगी और इस टॉपिक पे हम ऐसे ऐसे मुद्दे ला, ला पाएंगे, ऐसे ऐसी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाएंगे। तो मुझे ये लगा कि ये खाली मोबाइल नंबर चेंज करना नहीं है, ये एक तरह की थेरेपी है और इस थेरेपी को लाकर आप अपना health, wealth, success, career, relationship सबको ठीक कर सकते हैं।
no amazing amazing. So ma'am ये अब जैसे अब मैं समझ गया कि आपका थॉट ऐसा क्यों गया। Mobile Numerology है क्या? मतलब बेसिकली जिस तरह से आपने लास्ट टाइम भी शेयर किया था।
बिल्कुल, देखिए आज के डेट में डिजिटल युग है।
हाँ।
अभी जब ये किताब लिखी गई थी तब सिर्फ मोबाइल नए नए आए थे, तब बहुत बड़ा क्यूरियोसिटी लगती थी कि एक आम आदमी के हाथ में मोबाइल देखते थे और ये लगता था कि क्या ऐसा फ्यूचर देखेंगे हम, ये नहीं पता था।
हाँ। हम्म।
लेकिन आज की डेट में हम क्लास लेते हैं तो भी मोबाइल पे, ऑनलाइन सब कुछ बड़ी से बड़ी डील करते हैं, relationship make it break it करते हैं।
हाँ।
आप ये देख लो कि फ्रॉम द डे वन छोटे बच्चे भी गेम खेल रहे हैं तो मोबाइल पे, मतलब ऐसा कोई काम नहीं है जो आप मोबाइल से दो मिनट भी दूर रह सकते हैं।
करेक्ट। हाँ हाँ।
चौबीस घंटे नहीं, अड़तालीस घंटे। अगर आप थोड़ी देर के लिए भी दूर है ना, आपको पक्का आ, देखने का लगेगा कि किसी ने कोई संदेश तो नहीं भेजा या किसी ने कुछ, you know, मैंने आपको भी देखा कि you are very active in social media, तो कहीं आपको भी लगता है कि किसी ने कुछ अच्छी शेयरिंग की होगी तो मैं देखता हूँ।
हम्म। हम्म।
That inspires you and that motivates you to more like giving you service, like your service is better.
हम्म।
और अगर हम किसी को बेटर कुछ दे सकते हैं तो उनके फीडबैक से दे सकते हैं।
ओके।
और मोबाइल एक ऐसी चीज हो गई है जो बेसिक नीड हो गई। आपको पता है आजकल लोग क्या करने लगे हैं, रेस्टोरेंट में जाने से पहले अपना मोबाइल जमा कराओ, क्योंकि वो मल्टीटास्किंग हो जाता है, खाना खाते हुए लोग मोबाइल देखते हैं।
अच्छा ओ।
तो पहले आप जमा करो, क्योंकि इसको इतना ज्यादा इस्तेमाल करने लगे हैं लोग, वो आपकी हेल्थ वेल्थ और बाकी चीजों को इम्पैक्ट करने लगा है।
हम्म अच्छा। करेक्ट, एग्री। हम्म हम्म। तो मैम तो इसका साइंस है क्या, मतलब इसको कैसे समझा जाए इस साइंस को?
बिल्कुल सबसे आसान तरीके से बिना किसी मिथ के मैं बताने वाली हूँ कि जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो तो आप बदल नहीं सकते, ठीक है।
बिल्कुल सही है, हाँ।
सबसे पहले आपको ये देखना है, इसके तीन बे, बेसिक रूल्स है।
ठीक है।
बेसिक रूल में ये कि जो आपकी डेट ऑफ बर्थ में आते हैं नंबर, वो नंबर आप मोबाइल में ना भी लें तो चलेगा।
ओके। परफेक्ट है।
जैसे फॉर एग्जाम्पल एक थाली है, उसमें सारे आपके कार्ब्स है, प्रोटीन है, फाइबर है, एवरीथिंग, सैलेड भी है, सब कुछ है।
हम्म। ठीक है।
आपको जो नहीं है वो आपको लाना है।
बिल्कुल सही है, हाँ।
ऐसे ही आपकी लाइफ में जो चीज़ कमी है, जैसे डेफिशिएंसी हो गई, अपन सबसे कहते हैं ना सप्लीमेंट ले लो, तो ये एक सप्लीमेंट की तरह काम करता है नंबर।
हाँ। Okay okay.
क्या आपने एक से लेकर नौ नंबर के प्लैनेट सबको जरूरत है। देखो ए, उनकी महत्व क्या है वो भी मैं बताने वाली हूँ, लेकिन सबसे पहले आप वो नंबर लो जो आपकी डेट ऑफ बर्थ में नहीं है, चाहे वो दो हो या चार हो या आठ हो या छह हो, कोई भी हो।
हाँ। ओके।
यहाँ पे राहु, केतु, शनि, मंगल कुछ नहीं लाना है, लाना ही लाना है, क्योंकि हर प्लेनेट का एक एलिमेंट होता है और वो एलिमेंट अगर आपके अंदर मिसिंग हो गया तो आपकी एनर्जी जो है फुल्ली चार्ज नहीं होती।
हम्म हम्म हम्म।
और हर नंबर का एक मतलब है।
और अगर वो मतलब आपकी लाइफ में नहीं है तो कमी तो हो गई ना कोई ना कोई।
बिल्कुल सही है हाँ।
तो सबसे पहला रूल है कि जो नंबर मिसिंग है वो लेकर आओ।
ठीक।
उसके बाद दूसरा रूल ये है कि रिपीटेशन किसी भी चीज की हो वो खराब होती है। कहते हैं ना अधिकता हर चीज की खराब है।
बिल्कुल सही है।
अगर आप खाने में रोज चार चम्मच नमक खाओगे तो आप खुद खराब हो जाओगे, या चीनी ज्यादा खाओगे तो खराब हो जाओगे। ऐसे ही किसी भी एक प्लेनेट की अधिकता आपकी लाइफ में क्राइसिस ला सकती है। तो अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ, मैं नंबर के बारे में स्पेसिफिकली भी बताऊंगी आगे, बट अगर कोई भी नंबर की तीन बार रिपीटेशन है, जैसे मैं कितनी सारी वीडियोस मैंने भी देखी इसीलिए क्योंकि लोग मेरे से बहुत सारे सवाल पूछते हैं कि ट्रिपल फाइव अच्छा होता है, ट्रिपल वन अच्छा होता है, ये अच्छा होता है, ये अच्छा होता है। तो यहाँ पर लोग जब स्वयं के डॉक्टर बनने लगते हैं तो प्रॉब्लम आती है। तो जहाँ पे ट्रिपल वाइब्रेशन आती है वहां पे पक्का से गड़बड़ होने लगती है। जैसे ट्रिपल फाइव को हम सीधा कह देते हैं वर्कोलिक, एल्कोहलिक, कुछ ऐसा होगा। ट्रिपल सेवन को हम बोल देते हैं लाइफ में बहुत ही क्राइसिस, धोखा धोखा धोखा। तो अगर आपको नहीं चाहिए, ये आगे मैं डिटेल में और बताने वाली हूँ। अगर आपके नंबर में रिपीटेशन है तो आपको बदलने होंगे अपने नंबर। और आज का जो शो है, पॉडकास्ट है, खास इसीलिए है कि आपको क्लैरिटी मिले कि आपको अपना नंबर कैसे सही करना है। और ये भी बताना चाहूंगी, थर्ड रूल, पहला हुआ डेट ऑफ बर्थ में जो नहीं है वो लाना है, दूसरा है रिपीटेशन नहीं होनी है, तीसरा, आप जब डेट ऑफ बर्थ चेक करते हो तो आपके दो नंबर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, आपका साइकिक नंबर और आपका डेस्टिनी नंबर, यानी आपका डेट ऑफ बर्थ और आपका sum total of your date of birth जो होता है डेस्टिनी नंबर।
ठीक है।
इन दोनों के साथ आपका नंबर फ्रेंडली हो, यानी टोटल नंबर।
अच्छा ओके ओके।
अब टोटल भी फ्रेंडली हो ये आपको देखना है। वो कैसे देखेंगे, हम यहाँ पे चार्ट दे देंगे और चार्ट से लोग देख सकते हैं।
ठीक है ओके।
अब लेकिन एक और चीज ध्यान रखनी है कि अगर आपका नंबर वन है तो आपके नंबर में आपकी एनिमी नंबर की डेट ऑफ बर्थ में रिपीटेशन नहीं होनी चाहिए, eight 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 नहीं होना चाहिए। अगर आपका नंबर अगर वन एट है तो आपके नाइन नाइन की वाइब्रेशन आपके पास नहीं होनी चाहिए, तो आपके एनिमी नंबर की रिपीटेशन आपको नहीं होनी चाहिए। तो ये तीन रूल आपको बेसिकली फॉलो करने हैं। और अब हम देख लेते हैं, इस बुक में हमने चैप्टर्स दिए हैं तेरह, और पहले चैप्टर में यही दिखाया है कि एक्चुअली में वन से लेकर नाइन होता क्या है।
हम्म। ओके ओके
पहला चैप्टर इसी चीज का है कि एक से लेकर नौ नंबर होते क्या है। सेकंड चैप्टर जो मैं आप अभी आपको बताने वाली हूँ उसका मतलब ये है कि अगर एक नंबर अधिक हो गया तो क्या होगा। जैसे एक नंबर होता है सूर्य का,
ठीक। हम्म।
एक नंबर अधिक मोबाइल नंबर में कह रहे हो ना आप?
हाँ जी, एक नंबर होता है सन का, एक नंबर होता है एक्सप्रेशन कम्युनिकेशन का।
ओके
अगर आप अभिव्यक्ति के काम में हैं, बोलने के काम में हैं और आपके पास डेट ऑफ बर्थ में वन नहीं है तो आप मोबाइल नंबर में लेके आएंगे तो आपको फायदा होगा।
हम्म।
सो मेनी टाइम्स आप ऐसे प्रोफेशन में होते हैं, आप फिर बोलना नहीं चाहते। You know other day I met one of my client on call, उनकी डॉटर ने एमबीबीएस की है लेकिन वो बोलती नहीं है क्योंकि वो 2000 बॉर्न है।
ओके।
अब उसको लिखना अच्छा आता है क्योंकि आर्टिस्ट है वो, लेकिन उसको बोलना नहीं आता। अब एमबीबीएस में तो वाइवा भी होगा, बोलने में फिर उसके मार्क्स कम हो जाएंगे और बाकी वो घर में भी नहीं बोलती।
हम्म। हम्म।
तो उसकी मम्मी को कहीं लगा कि इसको कोई सदमा तो नहीं लगा, लाइक कभी कोई ऐसा ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस तो नहीं हुआ, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था, वो जबरदस्ती सोचे जा रही थी। She called me and she asked me कि why she is not talking. तो ऐसे बच्चों के लिए आप थेरेपिस्ट रख सकते हो बोलने के लिए, कम्युनिकेशन बढ़ाने के लिए, या स्पेशल क्लासेस जैसे उन लोगों से। इसीलिए जब बचपन में छोटा बच्चा होता है उसको बुलवाने के लिए सारा दिन बात करते रहना चाहिए।
हम्म।
कल भी एक ऐसा कॉल आया मेरे पास कि अगर वन नहीं है बच्चे के पास तो सारा दिन उनसे बात करो ताकि वो जल्दी ना बोले, लेट से बोले तब भी अच्छा बोले, क्लियर बोले मतलब।
हम्म करेक्ट ओके तो नंबर टू
और नंबर टू होता है मून का।
हाँ।
अब मून जो होता है वो फादर तो ये मदर, मतलब ये दिल और वो दिमाग।
अच्छा। ओके।
सो, अगर आपके पास हार्ट में कुछ है, आप कह सकते हैं, बात कर सकते हैं और एक्सप्रेस कर सकते हैं। ये बेसिकली रिलेशनशिप का है। अगर आप एक्सप्रेशन ठीक से करेंगे, यहाँ पे एक्सप्रेशन नहीं है, यहाँ पे आपकी दिल की भावनाएं हैं।
नहीं है।
नंबर टू इज फॉर भावना।
ओके।
और अगर ज्यादा लोगों के लिए ज्यादा भावना हो गई तो आप सोचो, अगर आपके नंबर में टू ज्यादा है, जिसके नंबर में भी टू ज्यादा है, हंड्रेड परसेंट बहुत सारे रिलेशनशिप या तो ब्रेकअप हो चुका होगा पहले से ही, या कुछ नया चल रहा होगा, या कुछ कुछ तीसरा चौथा चल रहा होगा। लेकिन आज से ही अगर आप समझे, अगर आपके मोबाइल में भी ज़्यादा टू है तो आप समझ जाइए कि रिलेशनशिप का कुछ ना कुछ इश्यूज है, या आपकी लाइफ में दूसरे लोगों का इम्पैक्ट और इन्फ्लुएंस इतना ज़्यादा है कि आप समझ नहीं पा रहे हैं, आप अपने विजन से बाहर नहीं आ रहे हैं। सो नंबर टू मून का है, अगर ज़्यादा रिपीटेटिव है तो रिश्तों में खासकर प्रॉब्लम होती है।
ओके ओके number three.
अब बात करते हैं नंबर तीन की। तीन नंबर होता है जुपिटर का। जुपिटर मतलब एक अथॉरिटी, पावर, जैसे गुरु जैसी क्वालिटी। अब ऐसे लोग सोशल होते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं, मेमोरी इनकी अच्छी होती है, बोलते नहीं कोई बात। और अगर ज़्यादा तीन तीन आ जाए ना, तो तीन ज़्यादा होने से उनको ये लगता है कि क्रिएटिविटी इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है, they think they are the best.
सो, उस नंबर की अधिकता उनको इतना इन्फ्लुएंस कर देती है कि वो दूसरों से अपने आप को बिल्कुल अलग समझने लगते हैं। सोशल ऑरा उनका बहुत बड़ा होता है, हमेशा they want to serve something to the people. Her time नहीं होता ना, फिर ऐसे लोग फैमिली के लिए नहीं, जैसे ज्यादातर पॉलिटिशियन लोग होते हैं।
हम्म हम्म
अगर आपके पास तीन है एक बार तो ठीक है, ज्यादा तीन होंगे तो हमेशा आप बाहर ही लगे रहोगे, घर पे ध्यान नहीं दोगे।
हम्म हम्म
सो मेक श्योर अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में तीन है तो आपको मोबाइल में तीन लेने की कोई आवश्यकता नहीं है।
हम्म
सो बैलेंस बना रहेगा। Basically this science is creating the balance, right?
Hmm okay मतलब बैलेंस ऑफ आपकी date of birth and mobile number.
Yes,
हमें बस कोशिश ये करनी है कि जो ये नंबर है पूरा सर्कल हो, इसमें सारे नंबर हो, लेकिन इनमें से किसी का रिपीटेशन ना हो। एक एक से मतलब एक से मैक्सिमम दो बार हो सकता है कुछ कि वहां पर है, लेकिन अगर सीक्वेंस में कुछ है या मल्टीपल या दो से ज्यादा बार है तो उसको हमें हटाना है और दूसरा नंबर लेकर आना है ताकि वो बैलेंस क्रिएट हो।
ज्यादा रिपीट, बिल्कुल। चाहे कई लोग कहते हैं क्या हो गया, एक ही तो है, दो ही तो है, ऐसा नहीं। अगर अगर आपका एनिमी नंबर है और आपके डेट ऑफ बर्थ में ऑलरेडी एट एट है और आपने मोबाइल में भी तीन एट ले रखे हैं तो हंड्रेड परसेंट आपको अभी के अभी बदलना चाहिए।
हाँ।
देखिए, मोबाइल नंबर बदलने के लिए आपको एक पच्चीस रुपये का सिम लगता है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं लगता। लोगों को ये भी गलतफहमी हो गई कि शायद मैं सिम कार्ड बेच रही हूँ। नहीं बेच रही हूँ, <laughs> ये मेरा कोई बिजनेस नहीं है। ऑनेस्टली सिर्फ मैं आपको करेक्शन सिखा रही हूँ कि आपके नंबर में, तो लोग मुझे बोलते हैं आपका कोई बिजनेस है इस चीज़ का तो आप हमें नंबर नया दे दीजिए, सिम दे दीजिए। ऐसा कुछ नहीं है। मैं numerologist हूँ, मैं आपकी ज़िंदगी में करेक्ट एनर्जी चैनलाइज करना चाहती हूँ और आपको अवगत कराना चाहती हूँ। और आप बिल्कुल मेरी साइंस से सहमत हैं, मुझे मालूम है, क्योंकि बहुत सारे कॉल आपके इसीलिए आ रहे हैं मुझे कि आप अपने आप को कनेक्ट कर पा रहे हो उस पहले वाले पॉडकास्ट से।
एग्जैक्टली करेक्ट। और इसमें जैसे आपने जो जैसे आप नंबर थ्री की बात करें तो आपने इस किताब में ही बताया गया है कि आपके लिए लकी नंबर कौन से है, वन टू थ्री नाइन, और जो अशुभ जो अनलकी नंबर है जो जो आपने बोला दूसरा चीज बोली थी फाइव सिक्स, यानी इसके कनेक्शन में आपको ये नंबर नहीं होने चाहिए आपके अंदर।
और जी। जी। नहीं होने चाहिए।
ओके
पर जैसे तीन नंबर है उसमें थ्री सिक्स नाइन एक ऐसा फॉर्मूला है जो हम उसमें ले सकते हैं।
हाँ। सकते
लाइक ये एक ऐसा चीज है कि न्यूट्रलाइज कर सकते हैं।
ओके ओके
अच्छा, इसमें ये भी देखना है कि जैसे जो छोटे बच्चे हैं, they are just beginning their career, starting their career, तो they need to only see the psychic number, friendly numbers.
friendly number, हाँ ठीक है, परफेक्ट।
और अगर 40 साल से ऊपर हो, आप अपना करियर का आधा पार्ट कर चुके हो, आप कुछ नया शुरू करना चाहते हो, तो पहले वाला टाइम तो आप गुजार चुके हो, तो आप अभी डेस्टिनी नंबर का फ्रेंडली और साइकिक नंबर का न्यूट्रल नंबर ले सकते हो।
अमेन अमेन
तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब मैं बात करती हूँ नंबर चार की। चार नंबर एक ऐसा नंबर होता है जो आदमी के अंदर ज़्यादा डिसिप्लिन, सिस्टम, ऑर्गेनाइज, और चार नंबर नहीं होने से आप बहुत लेजी होते हैं। सीरियसली अपने नंबर में डेट ऑफ बर्थ में चार नहीं है तो पक्का से आप लेजी होंगे। कोई डिसिप्लिन नहीं होगा, कोई ऑर्गेनाइज नहीं होगा, कोई सिस्टम नहीं होगा। आप ये देखिए कि आप कितने भी बड़े हो जाए, अगर सिस्टम नहीं है तो अचीवमेंट नहीं है।
हम्म
और आज की डेट में जो लोग भी अचीवर्स हैं, सक्सेसफुल हैं, उनकी लाइफ में सिस्टम होता है।
हम्म करेक्ट.
और उसी सिस्टम के लिए हम morning batch, third batch join कर रहे हैं।
Thank you.
तो मुझे ये लगता है कि अगर आप लोग भी चाहते हैं अपनी लाइफ में सिस्टम क्रिएट करना, तो जो हमारी मैनिफेस्ट एनीथिंग जो ये अमित कराते हैं, पक्का से आप ज्वाइन करें, आपको मज़ा आएगा। आप सुबह उठेंगे जल्दी और अपनी लाइफ में वो सारी चीज़ें क्रिएट कर सकते हैं, वो सब वंडर्स जो आपने इस जन्म में सोचे हैं। देखिए, ज़िंदगी एक ही बार मिली है, इसी जन्म में आपने जो सोचा था वो पाना चाहते हैं तो सुबह जल्दी उठिए, मैनिफेस्ट एनीथिंग ज्वाइन कीजिए, तो आपको फायदा होगा। क्योंकि मुझे ये लगता है कि इन लास्ट के तीन महीनों में जो जो वाइब्रेशन, ऐसा नहीं था कि पहले मैनिफेस्टेशन नहीं होता था, लेकिन आप आप अलग मोड पे होते हो। एग्जाम्पल, आपने, आपको भूख लगी है, आप काम कर रहे हो, आप खाना नहीं खाया अभी तक आपने, आपकी मम्मी बार बार बोलती है खाना ठंडा हो रहा है, खाना खा लो, खाना खा लो, तो आपको बार बार याद दिलाती है। तो अमित अपनी मैनिफेस्टेशन एनीथिंग में आपको हर रोज याद दिलाते हैं कि आपको क्या करना है। जब आपको रोज याद दिलाया जाए तो आपकी एनर्जी साइकिल स्ट्रांग होता है। जब स्ट्रांग होता है तभी आप, आपके मन में आप महा लेजी हो फिर भी आप काम करोगे, क्योंकि आपको याद दिलाया जा रहा है, आपका बटन प्रेस किया जा रहा है।
Hmm
जैसे अलार्म बोलता है वैसे अलार्म की तरह आ जाते हैं ये। तो अपनी लाइफ में इस तरह का अलार्म है तो आप लकी हैं समझ लीजिए, क्योंकि आपको कोई कह रहा है। आजकल के ज़माने में कोई किसी को कुछ है, इवन नॉट इवन पेरेंट्स, समझाने की बात तो बहुत दूर की रही, वो ये सोचते हैं कि you know इस सदी में everything like priority goes to what they what children wants.
exactly.
बच्चे सुनते ही नहीं है, बच्चे जो कहते हैं वही करेंगे। जो पहले पापा करते थे या मम्मी करती थी, बच्चे मानते थे। सो, वो काम अमित कर रहे हैं आज की।
Thank you. मेरे को लग रहा है कि मेरी पॉडकास्ट पे मैंने कभी खुद प्रमोट नहीं किया, तो आज इतना अच्छा मैम आपसे thank you so much.
तो मेरा ये कहना है कि ये जरूरी है, इसको सुनना जरूरी है। चार नंबर की बात आई तो मैंने बात की, यहाँ पे ये जरूरी है।
Thank you.
अब बात करते हैं नंबर, अच्छा हाँ, ज़्यादा चार हो जाए तो ज़्यादा सोचने लगेंगे, ज़्यादा टेंशन करने लगेंगे, एंग्जाइटी होने लगेगी, फियर इशू होंगे, आप अपने डिसीजन नहीं बनाएंगे। अब आप दो कैटेगरी में हो सकते हो, आप या तो लेजी हो सकते हो या फिर ये वाले उसमें हो सकते हो, या इधर या उधर, बीच की कोई चीज़ नहीं है। तो अगर चार नहीं है तो चार ले आई, दो बार तक हो सकता है चार, तीन चार है तो पक्का से आपके अंदर भी डिसीजन मेकिंग एबिलिटी कम होगी, आपको भी ऐसा अलार्म बटन चाहिए ही चाहिए।
Hmm hmm
ठीक है, पांच नंबर की बात करें, वो होता है मर्क्यूरी का, वो होता है वाणी का, बुद्ध का, बैलेंस का, हार्मनी का, और पांच नंबर जो होता है वो बिजनेस का भी होता है। सो ट्रैवल भी आप करते हैं, बाहर से आपकी जिंदगी में पैसा आता है। Five number is very very important for the business. मैं आगे जाके ये भी बताने वाली हूँ कि आपके लिए पर्टिकुलर ये अगर आप जॉब करते हैं या ये करियर है तो उनका क्या नंबर होना ही चाहिए।
होना चाहिए। ओके ओके
यहाँ पे ये मिथ नहीं क्रिएट करे कि टू फोर एट नहीं होना चाहिए, क्या नंबर होना चाहिए, किसके क्या फायदे हैं, वो बताने वाले।
हम्म ठीक है, अमेजिंग, ठीक है।
अब उसके बाद हम बात करते हैं, क्योंकि पाँच नंबर आपके अंदर विल पावर लाता है, बैलेंस लाता है। सो, अगर पाँच नंबर आपके अंदर विल पावर लाता है तो आप जो कल के काम भी आज करने लगेंगे।
हम्म।
वो कबीरदास जी का दोहा, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब। तो जिसमें भी नाइन फाइव वन होगा, they are having the symbol of success, hundred percent success मिलेगी। तो अगर आपके डेट ऑफ बर्थ में नहीं है, जैसे मेरी डेट ऑफ बर्थ में फाइव नहीं था, लेकिन मैंने मोबाइल में फाइव लेके रखा है और दो फाइव लेके रखे हैं।
हम्म।
सो, उसके बाद से ऐसा नहीं है कि मैं पहले काम नहीं करती थी, but I have seen the difference in my life कि एक एक ऑर्गेनाइज होके काम करते हैं, एक विल पावर से काम करते हैं।
Okay और
उसके बाद आपका आ जाता है नंबर सिक्स। तो अगर आपके पास भी
अगर फाइव फाइव एक्सेस है तो?
हाँ फाइव फाइव एक्सेस है तो आपकी लाइफ में जुनून हो जाएगा, डेविल आ जाएगा एक ही। अगर एक तरफ साधना कर रहे हो तो साधना ही में पड़े हुए हो, you know आप इम, हम पांच को बैलेंस की बात करते हैं, वो इम्बैलेंस कर देगा लाइफ।
हम्म।
और यहाँ पे मैं ये भी बताने वाली हूँ कि आपके हर नंबर का एक एलिमेंट है, वो एलिमेंट की अधिकता हो जाएगी तो आपकी लाइफ में इल हेल्थ भी हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे छह नंबर है, उसका एलिमेंट है मेटल, दो नंबर का एलिमेंट है वाटर, तो उसमें रोने लग जाते हैं ऐसे लोग, एक्सप्रेशन उनका रोने से होता है, छोटी छोटी बात में रोने लग जाएंगे,
हम्म। हम्म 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 बहुत ज़्यादा इमोशनल।
होते हैं। दो नंबर ज्यादा होगा तो इमोशनल हो जाएंगे ज्यादा।
हम्म हम्म
उसके बाद हम बात करते हैं नंबर छह की।
करेक्ट
एक्सेस तो हर चीज का बुरा है ना, सिक्स, अच्छा उसमें जैसे फाइव फाइव ज्यादा हो जाते हैं, जैसे कई लोगों ने मैंने मैंने ऐसा देखा triple five four five five में उनके एक्सीडेंट्स, एक्सट्रीमिस्ट, रिएक्टिव, लाइक ऐसा हो गया कि आप अपने सामने दूसरों की कोई अहमियत नहीं रखते हो, समझते हो, जुनूनी टाइप, यस।
बिल्कुल हाँ। जुनूनी टाइप बिल्कुल।
तो वो भी गलत है ना कि वो अपनी मर्जी से करेंगे या अथॉरिटेटिव ऐसे टाइप का हो जाएगा तो गलत हो जाएगा।
हाँ।
नंबर सिक्स होता है कमिटमेंट, रिस्पॉन्सिबिलिटी, वीनस। आपके पास अपॉर्चुनिटीज भी आ रही हैं, आप उन अपॉर्चुनिटीज का फायदा भी उठा रहे हो। तो अगर आपकी लाइफ में भी एक दो बार सिक्स है तो बहुत अच्छा है, आप बहुत लकी हैं। छह नंबर वाले लोग बहुत लकी होते हैं। लेकिन अगर ज्यादा सिक्स है तो हंड्रेड परसेंट आपकी लाइफ में अपने काम को छोड़ के आप दूसरों का साथ देने लगेंगे, आप अपनी जिंदगी ना संभाल के आप दूसरों की जिंदगी संभालने लगेंगे। और अगर सिक्स नहीं है, ज्यादातर लोगों की लाइफ में मैंने देखा अभी नंबर्स देखकर, सिक्स नहीं होता, बनते बनते काम नहीं बनते, रुकावटें आती हैं, परेशानी आती है, अपॉर्चुनिटी नहीं आती, काम नहीं बनते। अगर आपके भी मिसिंग सिक्स है तो मोबाइल में सिक्स लेके आए तो फायदा होगा।
हम्म
उसके बाद बात करते हैं नंबर सात की।
हम्म।
सात नंबर होता है स्पिरिचुअलिटी का, स्ट्रेंथ का, साइंस का, एनालिसिस का, नेपच्यून का, लाइक जो आपकी लाइफ में एक तरह से ये कहें रोशनी, मैग्नेटिज्म लाता है। लेकिन यही सात नंबर अगर बिगड़ जाए, यानी एक से ज्यादा हो जाए, ये सैक्रिफाइस का भी है।
ओके।
अगर कोई बंदा सैक्रिफाइस ज्यादा करने लग जाएगा तो क्या होगा?
सब चला जाएगा।
ज्यादा स्पिरिचुअल हो जाएगा तो क्या होगा?
मतलब सब छोड़ देगा।
आपके बैलेंस सब कुछ छोड़ देगा।
हाँ हाँ हाँ।
सो, अगर एक चीज मैं बता दूं कि सात नंबर वाले लोग बहुत अच्छे भी होते हैं, लेकिन एक्सेस ऑफ सेवन होने से आपकी जिंदगी में आप दूसरों को इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, लेकिन लोग आपको इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे। पैसा लेके गए, पैसा वापस नहीं, तो हर चीज में धोखा, रिश्तों में धोखा, प्यार में धोखा, पैसे में ले जाएगा धोखा, काम में धोखा। ये धोखा शब्द जो है आपके बैकग्राउंड म्यूजिक में होना चाहिए, मुझे लगता है ऐसा।
ओके और बहुत फ़ेमस लोगों का है रविन्द्रनाथ टैगोर जी का भी आपने मेंशन किया है कैटरीना कैफ महेंद्र सिंह धोनी करण जौहर सबके साथ है।
जी, इनका सबका नंबर सात है। यस।
अमेजिंग वेरी गुड
उसके बाद चलते हैं नंबर आठ पे।
हाँ जी।
आठ नंबर होता है सैटर्न का। आठ नॉलेज का, विजडम का, पावर का, मेहनत का, और आठ नंबर पैसे का, गुड इन फाइनेंसेस।
हम्म।
आठ होना इतना ज्यादा जरूरी है लाइफ में। जिसके भी नंबर में आठ है, मतलब डेट ऑफ बर्थ में या मोबाइल में, वो हंड्रेड परसेंट पैसा कमा पाएंगे जिंदगी में, खाली नहीं रहेंगे। और भगवान ने आपके लिए सब कुछ सोचा हुआ है, ऐसे सोच लो। सो आठ एक होगा तो आपको मनी एंड फाइनेंसेस में आप गुड हैं, नॉलेज में गुड हैं, और आपको कोई चीट नहीं कर सकता। आपको आपकी नॉलेज पे पूरा भरोसा है और आप पढ़ाई करते रहते हो, आप अपनी लाइफ में आगे ग्रो करते रहते हो, मतलब अपलिफ्ट करते रहते हो अपने आप को, अपने नए वर्जन को बनाते रहते हो। अगर ये दो आठ हो तब भी ठीक है, पर दो आठ से भी थोड़ी स्टबर्ननेस, थोड़ा गुस्सा, ये सब आने लगता है। और अगर तीन आठ हो तो आप बस ये सोचोगे हर टाइम हर खुशी पैसे से ही काउंट करोगे आप। सो कभी कभी ऐसा होता है कि नॉलेज अपलिफ्ट करना अच्छी बात है, लेकिन तुलना तुलना करना, दूसरों से तुलना करना और पैसे को तोलना, इट्स वेरी गड़बड़।
हाँ करेक्ट मोदी जी का नंबर एट है।
मोदी जी का नंबर एट है, लेकिन उनके पास एट नंबर इनडायरेक्ट है।
हम्म ओके
लाइक उनका डेट ऑफ बर्थ है सेवनटीन सितंबर नाइनटीन फिफ्टी, तो इनडायरेक्ट एट है वन इन सेवन, तो उन्होंने पैसे को कभी अहमियत नहीं दी लाइफ में।
हम्म। हम्म।
डायरेक्ट एट होता, डबल एट होता, ट्रिपल एट होता तो अलग बात होती।
<laughs> ठीक। नंबर
उसके बाद नंबर नाइन की बात करते हैं। नंबर नाइन जो है, बहुत सारे अच्छे लोगों का नंबर नाइन है, जैसे प्रियंका चोपड़ा इज नाइन, अक्षय कुमार इज नाइन.
हाँ।
यहाँ पे नाइन की बात करें, नौ अठारह सत्ताईस जिनका भी डेट ऑफ बर्थ है, और मैं बात करती हूँ ये मंगल का नंबर है। मंगल के साथ साथ में ये फायर एलिमेंट है। अगर आपके नंबर में, I have people called me दो तीन दिन में ही अभी, जिनके नंबर में छः सात नौ है। अब आप देखो नौ नंबर है फायर का। अगर जिंदगी में इतनी फायर है तो फिर एक numerologist को कॉल क्यों कर रहे हो?
<laughs>
कहीं ऐसा है कि फायर से सब कुछ गड़बड़ तो नहीं हो गया और वही हुआ है।
Oh, too much of fire.
ज़्यादा fire too much fire.
Uh,
Fire का मतलब ये कि आप मंगल करते करते अमंगल की तरफ चल जाते हो। आप ये सोचते हो कि you are the best and you don't want to listen to anybody.
hmm. Okay.
मतलब आपको ये लगता है कि जो मैं कह रही हूँ वही सुनो, जो मैं कह रहा हूँ वही सुनो। Even so many times you know a like जैसे कोई पॉलिटिशियन में कोई लोग हैं जिनका नंबर नाइन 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 बहुत है, तो when they call me first time and they think कि मैं अभी के अभी बात कर लूँगी उनसे, तो मैं तो ऐसा नहीं हो सकता ना।
Hmm.
मेरे ऑफिस से उनको कॉल गई कि सर आपका नंबर तीन दिन बाद आएगा।
Hmm.
तो वो तीन दिन बाद जब कॉल किया उन्होंने तो ही वॉज वेरी अनॉयड कि ये तीन दिन बाद मुझे देखा जा रहा है, बिकॉज बीइंग उनको ऐसी आदत पड़ी हुई है ना कि अभी के अभी वो काम होने वाले टाइप का है। तो जब उन्होंने कॉल ले लिया, मतलब सेशन ले लिया, उसके बाद उन्होंने बोला भारत के हर एमएलए को आपसे बात करनी चाहिए। <laughs> क्योंकि जो हम जिस एनर्जी में, जिस लेवल में रह रहे होते हैं, हम अपने आप को बहुत ही अलग समझने लगते हैं।
Hmm.
सो, इस दुनिया में आप हो चाहे मैं हूँ, हम सभी एक रास्ते से आए हैं और एक ही रास्ते में जाना है।
Hmm.
जो बीच की जर्नी है ना, उसी को ठीक से जीने को सही कर्मा कहते हैं। अगर आपने वो जी ली और ये भी बताएँ कि आप दुनिया में सबको खुश सब टाइम नहीं कर सकते, तो आप अपनी ईमानदारी से अपने लिए अच्छा काम करो। और दूसरा है किसी को ईमानदारी से जैसे आप सामने वाले को डील करते हो, इसका मतलब ये है कि ऐसे सोच के कोई कंसल्टेशन दो जैसे उसकी जगह आप बैठे हो,
Hmm. करेक्ट.
तो आपसे गलती नहीं होगी कभी।
Hmm. Hmm.
तो नौ नंबर तक इस तरह से सोच लो, अगर नाइन की अधिकता और नाइन नहीं है, नाइन होता है ह्यूमन बीइंग का, नाइन होता है काइंडनेस का, अगर यही नाइन नंबर नहीं है तो हंड्रेड परसेंट आपके अंदर ह्यूमैनिटी नहीं है, आप रूड हो सकते हो, परेशान कर सकते हो। अब आप देख लो टू थाउजेंड की जेंजीज में बिल्कुल भी ह्यूमैनिटी नाम की चीज़ नहीं है। वो छोटी छोटी चीज़ों में छोटे छोटे क्राइम, छोटी छोटी चीज़ों में बड़े बड़े क्राइम कर लेते हैं।
Hmm.
सो ये नाइन नंबर अगर आपकी ज़िंदगी में नहीं है तो आपको ज़रूर से अपने फ़ोन में नाइन लाना चाहिए और इस तरह से अपने लाइफ को संतुलन कर सकते हैं आप मोबाइल नंबर ठीक करके।
मैम अगर जैसे जिस तरह से मैं देख पा रहा हूँ आपकी किताब में भी, इसमें इतनी आसानी से एक्सप्लेन किया गया है कि अगर कोई भी पर्सन किसी तरह का भी मोबाइल नंबर कैरी कर रहा है तो इसके थ्रू वो खुद ही ठीक कर सकता है।
बिल्कुल, ये किताब देने का मतलब ही यही है।
कितना पूरा एक्सप्लेन किया गया है कि टू ज्यादा है तो क्या करना है, और वाओ अमेजिंग। क्योंकि क्योंकि ना मुझे कहीं ना कहीं मैं हमेशा ये समझता हूँ कि किताबों में ना सारे जवाब मिल जाते हैं, लेकिन जब मैं आपसे पहली बार मिला था तो हमने डेफिनेटली किताब के रेफरेंस में हमने बात नहीं की थी, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो साइंसेस हैं सारी की सारी, इसमें एक्सपर्ट की गाइडेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है।
जी। जी।
और लेकिन ये मुझे कुछ ऐसा लग रहा है, मैं वाइल I am seeing this, कि इसमें बहुत सारे जवाब तो मुझे खुद ही मिल जाएंगे, मतलब मेरे को किसी के कंसल्टेशन, पर्सनल कंसल्टेशन की जरूरत नहीं है। हाँ, अगर नेक्स्ट लेवल कंसल्टेशन मैं चाहता हूँ कुछ डीप बातें मैं करना चाहता हूँ तो
नहीं, मोबाइल नंबर एक ऐसा चीज़ है ना कि जो आप हर कोई रखता है, तो इसके लिए इजी है।
हाँ। हाँ।
लेकिन जैसे अब आपको नाम ठीक करना है, आपको सिग्नेचर ठीक कराना है, आपको लोगो बनाना है, कंपनी का नाम करना है, तो आपको फिर एक्सपर्ट की एडवाइस चाहिए।
हाँ। हाँ।
ये चीज़ ऐसी है जो आप जाके खुद से अपने आप कर सकते हो।
कर सकते हो। हाँ सही बात है। डेट ऑफ बर्थ आपको पता ही होता है, मोबाइल नंबर आजकल पर्सनल एजेंट्स के थ्रू आप मिल, मिल सकते हैं, वैसे तो बाई डिफॉल्ट निकलने लगे हैं।
और फिर लोग ना वीआईपी नंबर के चक्कर में पड़े गए।
हाँ ये बहुत होता है मैम।
आज तक मैं ये बोल रही हूँ, जिंदगी में अगर आपने वीआईपी नंबर लिया है तो आप परेशान ही होंगे, उससे खब, उससे अच्छी बात नहीं।
मैम बहुत पैसे देते हैं लोग वीआईपी नंबर लेने के लिए।
बिल्कुल नहीं देने, आप अपने पैसे जाया कर रहे हैं। इनफैक्ट गाड़ी के नंबर के लिए लोग ऐसे करते हैं, तो ये नहीं करना है।
<laughs>
आपको जो मिल रहा है वो भगवान की ब्लेसिंग समझ के लो। हाँ ये जरूर है जो हमने बताया कि रिपीटेशन मिल रहा है तो आप शायद सोचो कि आपको नहीं लेना है, जैसे हर नंबर की रिपीटेशन नहीं लेनी है मोबाइल में, अगर ऐसा कोई नंबर मिल रहा है तो थोड़ा देख के ले लो।
हम्म, हम्म, हम्म,
फॉर एग्जाम्पल जैसे अपन कोई भी चीज़ लेने जा रहे हैं तो अपन चेक करके लेते हैं ना, तो चेक करके नंबर ले लो बस, वो तो आसान है।
बिल्कुल सही है, हाँ। हाँ करेक्ट है। और मुझे लगता है लोग भी मिल जाते हैं। पहले मेरे को, मैं जब वाइल I was, मैं जब अपना नंबर चेंज कर रहा था तो मेरे को भी थोड़ा सा आ रही थी, मैं गया शोरूम तो कहते सर अब तो आप चूज करके नहीं ले सकते। लेकिन जब मैं I went to through some agents वगैरह जो होते हैं, थोड़े से पैसे लेते हैं, एक दो हज़ार रुपये लेते हैं वो, लेकिन जैसा आपको नंबर चाहिए वैसा ही नंबर आपको ढूंढ के देते हैं वो, आराम से अवेलेबल हो।
बिल्कुल, और जरूरी भी नहीं होता समटाइम पे, जैसे आजकल उसमें ऑनलाइन भी लिखा होता है पेड, जैसे टू ट्वेंटी नाइन पे करके आप ये नंबर ले सकते हो।
हाँ हाँ
इट्स नॉट दैट कि आप लाखों रुपए दे के जैसे लोग लेते हैं, जैसे कोई कह रहा है मुझे तीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार दे के ये नंबर लेना है, इट्स स्टूपिडिटी।
हाँ मैम वो तो वीआईपी नंबर के लिए लेते हैं लोग। आपको हाँ, आपको सिंपल नंबर चाहिए, रैंडम नंबर है, कोशिश करनी सारे नंबर अलग हो या वो नंबर हो जो आपको चाहिए उसके अंदर, तो वो वीआईपी तो बिल्कुल मिलता ही नहीं है, होता ही नहीं है वो, तो आपको सस्ते में मिल जाता है वो।
पर उसका फायदा क्या होता ही नहीं है। और दूसरा, अगर मुझे अमित को डायल करना है नंबर, तो मुझे ऐसा जरूरी नहीं है कि वो डिजाइनर नंबर हो, मुझे कोई भी नंबर होगा सेव किया हुआ है वो तो आपको डायल करना है।
सही बात है।
आज देखो आप, आप बताओ, आपको अपनी फैमिली के नंबर भी याद नहीं होंगे, मुझे भी नहीं याद।
हाँ नहीं हुए, हाँ हाँ करेक्ट,
तो मेरा ये कहना है कि आपको ऐसा अतरंगी नंबर लेने की कोई जरूरत नहीं है।
बिल्कुल जरूरत नहीं है, बिल्कुल जरूरत नहीं है। हाँ
उसके बाद हमने इस किताब में जो चर्चा की है कि लोग जैसे नंबर जब लेते हैं तो उनको क्या करना है, ग्रिड बना लेना है अपनी डेट ऑफ बर्थ से। अगर उनको, जैसे बहुत सारे लोग आजकल Numerology देख देख के सीख रहे हैं, हाँ देख देख के सीख रहे हैं, तो आपने ग्रिड बनाया, आपने मोबाइल नंबर से ग्रिड बनाया, दोनों का ग्रिड में एक दूसरे को एक्सचेंज कर रहे हैं नंबर्स, ऐसा होना चाहिए।
हाँ हाँ लोशु ग्रिड जो है, हाँ हाँ
It's very easy, very simple.
हम्म।
तो वो भी इस किताब में हमने दिया।
मतलब इसके माध्यम से, इस किताब के माध्यम से लोग अपना लोशु ग्रिड खुद बना पाएंगे और वो सब अपने मोबाइल नंबर को उसके साथ बैलेंस भी कर सकते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि वो नंबर कॉम्प्लीमेंट करते होंगे, ये सारा उस किताब में दे रखा है।
चलिए, नहीं ग्रेट मैम, डन। तो मैम इसमें जो मैम ये लोशु ग्रिड लेकिन इंपॉर्टेंट क्यों है ये?
इम्पॉर्टेंट इसलिए है कि आपकी डेट ऑफ बर्थ, जैसे लोशो ग्रिड से हम एक इंसान को पढ़ते हैं, ठीक है, कि जैसे मान लो एक लोशु ग्रिड बना, लोशु ग्रिड क्या था कि there was a Zen, he was sitting on the meditating on the bank of the river in China and उसके बाद उन्होंने जब आंखें खोली, अपने मेडिटेशन से बाहर आए तो देखा कि there was a huge turtle और वो टर्टल के ऊपर में कुछ मार्क्स थे, डॉट्स थे।
अच्छा ओके, Okay.
तो he connected and interpreted these dots कि वो four nine two three five seven eight one six है।
ओ।
जब इसको हमने डेट ऑफ बर्थ में डाला तो उस डेट उनको उन्होंने मैजिक स्क्वायर क्यों बोला, लोशु ग्रिड क्यों बोला, क्योंकि डायगोनली, वर्टिकली, हॉरिजेंटली जब टोटल किया गया तो उसका टोटल पंद्रह आया।
ओके, अच्छा, हर तरह से,
हर तरह से पंद्रह हमारा वीनस का नंबर होता है, गॉडेस लक्ष्मी का। और वेस्टर्न Numerology, वेस्टर्न साइंसेस में जाओ तो पंद्रह like their moon moon cycle होता है पंद्रह दिन का।
हम्म, हाँ,
सो, कहीं ना कहीं ये डॉट्स कनेक्ट हुए। और जब हमने पंद्रह देखा और ये मैजिकल स्क्वायर देखा और उसमें डेट ऑफ बर्थ डाली, जो numerologist है वो आपकी date of birth Lo Shu grid में डालता है, उससे देखता है आपकी लाइफ में चल क्या रहा है, आपकी हेल्थ कैसी होगी, आपकी वेल्थ कैसी होगी, आपकी लाइफ में कौन सा समय क्या करना है, ये सिर्फ लोशु ग्रिड से पता चल जाता है सब कुछ।
वाह, अमीन,
Like it's like real magic in your life.
हम्म,
अगर इसको कोई पढ़ना समझ ले तो वो समझ लो कि वो सारी कहानी आपकी डेट ऑफ बर्थ की आपसे ज्यादा जानता है।
<laughs> ग्रेट मैम।
एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जैसे मैंने बोला था, थर्ड रूल जो है साइकिक डेस्टिनी से सम टोटल,
हाँ हाँ,
आपका सम टोटल एनिमी नहीं होना चाहिए।
यानी
वो एनिमी का चार्ट हमने किताब में दिया है, हाँ वो दिया है, और वो आप देख सकते हो कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपका नंबर आपके सम टोटल से एनिमी है।
हर नंबर का अलग है। हाँ हाँ, हम्म,
मतलब जैसे मेरा इधर भी वन है, इधर भी वन है, मेरे मोबाइल नंबर का टोटल नाइन है, तो nine is friendly with one.
अच्छा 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 अच्छा, ओके।
ऐसे आपको देखना है, जैसे किसी का इधर टू है, इधर मान लो थ्री है, तो इधर नाइन है,
इधर टू मतलब जैसे मेरा इलेवेंथ है, इलेवेंथ मार्च, इलेवन टू है, और तो मेरे मोबाइल में
इलेवन मतलब टू। और आपका जो total sum total of your date of birth like eleven March twenty nine हो गया आपका, इधर इधर टू हो गया, इधर नाइन हो गया, तो आपका मोबाइल का टोटल नंबर क्या है वो आपके फ्रेंडली होना चाहिए।
हम्म हम्म, अच्छा अच्छा अच्छा, okay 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 okay, get it.
तो आपके मोबाइल में जितने भी नंबर्स हैं उनको टोटल करो,
अच्छा अच्छा अच्छा, तो जो डेट एंड द एंटायर ये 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 ये
ये आपका वन और नाइन फ्रेंडली है।
फ्रेंडली होना चाहिए।
अच्छा, एक और चीज है यहाँ पे कि ये वन और वन, ये वन और नाइन फ्रेंड्स है।
शुभांक हम्म
सो आपकी लाइफ में आप वन पे चले थे और नाइन पे पहुंचे, यानी your your graph is going ahead.
हम्म
But अगर ये आज आपको पता है कि मुझे पिनिकल पे पहुंचना है, नाइन पे पहुंचना है, तो अगर आज आपको पता लगे आप उस पर काम करोगे।
हम्म
अगर ये नहीं पता होता आप सोचते ठीक है चल रही है जिंदगी, चल रही है, काम कर ही रहा हूँ, मेहनत कर ही रहा हूँ, ठीक है, पर अपने मेहनत के दायरे आपको नहीं पता लगते जब तक आपको नंबर ना पता लगे।
हम्म हम्म करेक्ट। मैम, आपने अपनी किताब में कॉलर ट्यून्स के बारे में भी बताया, तो कॉलर ट्यून्स तो वैसे तो डायरेक्टली मोबाइल से तो कनेक्टेड है, बट मोबाइल नंबर या डेट ऑफ बर्थ से कनेक्टेड तो नहीं है उतनी।
हम्म।
तो क्या कॉलर ट्यून किस तरह के लगाते हैं, इसका भी हमारे जीवन पर फर्क पड़ता है?
बहुत फर्क पड़ता है, क्योंकि कॉलर ट्यून एक्चुअली वो सबसे पहले आपको प्रभावित करती है।
ओके।
जैसे फॉर एग्जाम्पल कई लोग बहुत धार्मिक धार्मिक गाने लगाते हैं, दैट मीन्स कहीं ना कहीं वो फोबिक है अंदर से, उनको इनसिक्योरिटी है, वो खोना नहीं चाहते और भगवान पे भरोसा दिखाना चाहते हैं
हाँ। अच्छा, दिखाना चाहते हैं
कि मैं बहुत धार्मिक हूँ। ज़्यादातर मतलब मैंने देखा नेता लोग, बुजुर्ग लोग, अब बुजुर्ग लोग हमेशा जरूरी नहीं कि भक्ति भावना ही करे।
अच्छा। बिल्कुल सही है।
तो यहाँ पे दो तरह के लोग होते हैं, एक तो एक्चुअली में स्पिरिचुअलिटी और भगवान पे विश्वास करते हैं, वो करना चाहते हैं, और दूसरे ऐसे होते हैं जो फ्रॉड लाइक दिखाना चाहते हैं, ढकोसला कर रहे हैं कि मैं तो बहुत ही संत हूँ, लेकिन असल में वो संत नहीं है।
हम्म। हम्म।
और कई लोग मैंने देखा कि वो कॉलर ट्यून फिल्मी डायलॉग लगाते हैं। That means they are taking strength from the dialogue. Real life में वो उतने हिम्मती नहीं है, वो बात नहीं कह सकते। जैसे आपने देखा होगा गब्बर सिंह के डायलॉग लोगों को करना, अगर कोई अपन लगा लें, लाइक मैंने देखा कि पर्सनालिटी को रीड किया जा सकता है अच्छे से कॉलर ट्यून से।
हम्म, हम्म, हम्म।
या आप कॉलर ट्यून छोड़िए, आप देखिए आजकल आज तस्वीर लगाते हैं, इंस्टा स्टोरी लगाते हैं, आप गाने लगाते हैं, कहीं ना कहीं तो कनेक्शन है।
हम्म।
और कर तो फोन से ही रहे हैं, सारा कुछ तो स्मार्टफोन से ही कर रहे हैं। अगर हम कॉलर ट्यून को यहाँ ले आई, वो गाने यहाँ लगा रहे हैं, दैट मीन्स उन गानों जैसी आपकी पर्सनैलिटी है। समटाइम आप कोई चीज कह नहीं पाते तो आप अभिव्यक्ति करना चाहते, not even even if self love भी करना चाहते हैं, आप दिखाना चाहते हैं।
Correct.
बहुत सारे लोग सेल्फ लव के गाने लगाते हैं, बहुत सारे लोग शुक्राना का गाना लगाते हैं, ग्रैटिट्यूड का गाना लगाते हैं। दैट मीन्स उनकी पर्सनैलिटी तो पता लग रही है ना आपको कहीं ना कहीं।
हम्म।
और कुछ लोग डॉक्टर अमित वो बड़ा ही नहीं होना चाहते, वो तस्वीर भी व्हाट्सएप की, इंस्टा की, including their phone status, they are like अपने बच्चों की तस्वीर लगाते हैं। That means they are not responsible enough.
हम्म।
आपका फोन है, आपको रिप्रेजेंट करना चाहिए, आपका स्टेटस है, आपका माइंडसेट आपके गोल को रिप्रेजेंट करना चाहिए। If you are sad, broken heart लगा के रखे, आप क्या सोचोगे उसके बारे में?
ब्लैक स्क्रीन भी लगाते हैं लोग तो, सैड होते हैं तो ब्लैक ही लगा देते हैं सब कुछ।
और स्पेशली जब आपका मूड ऑफ है तो आप कुछ भी करने लगोगे।
हाँ।
What you want to show. अगर आप एक चीज करते हो तो तीन गुना हो जाती है, तो आपने सुना ही होगा। तो आज से जिसने भी अपने, मतलब मेरा काम मैं पहले जिसका भी कॉल देखती हूँ, कुछ करती हूँ, सबसे पहले बोलती हूँ अपनी ओरिजिनल पिक्चर लगाओ कि आप कैसे दिखते हो आप, क्योंकि आपको सेल्फ लव तो उसी से होगा ना, अपने आप को कैसे हाइड कर सकते हो आप।
<laughs> बिल्कुल सही, करेक्ट। हम्म।
तो कॉलर ट्यून में अगर आपने बच्चों की आवाज लगा रखी है, बच्चों के गाने लगा रखे हैं, और एक और टाइप के लोग होते हैं जो हिंदी वर्जन बोलने वाले लोग होते हैं, हिंदी बोलने वाले लोग होते हैं, और गाने लगाते हैं इंग्लिश के, समझ नहीं आ रही, फिर भी लगा रहे हैं। तो what they want to pretend. So इसकी कोई जरूरत नहीं है। लाइक like, अपने अंदर, आप अपने अंदर इतने शील्ड फिल्टर फिल्टर लगाओ, स्पेस बनाओ, पर वहां फिल्टर लगाओ जहां पे वाकई में लगाने की जरूरत है। जैसे जहां चुप रहने की जरूरत है, जहां पे अपने ओवर कमेंट देने की जरूरत नहीं है, जहां पे आपके कमेंट देने से लोगों को परेशानी हो रही है, किसी को घबराहट हो रही है या किसी को आप एग्रीवेट कर रहे हो, तो वहां पे आपको फिल्टर लगाने की जरूरत है। या गुस्से को कम करो या कंट्रोल बटन अपना रखो। जैसे मैं पहले कहती थी टैटू बनाओ अपने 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 आप को, जैसे पानी पीने की बात होती है, अपन कहते हैं ना पानी पीते रहना चाहिए, तो अलार्म लगाते हैं अपन। तो phone is very very important for your health, for your wealth.
Correct.
अगर आज आपको किसी को गिफ्ट देना है और थैंक यू कॉल करनी है, अप्रिसिएशन कॉल करनी है, why don't you set alarm for your this call, appreciation call, कि करना ही करना है मुझे कॉल। तो कितने सारे रिश्ते, जैसे हस्बैंड वाइफ शादी हो गई, उसके बाद दे डोंट थिंक कि मैं अपनी वाइफ को फोन करके थोड़ा सा अप्रिशिएट कर दूं। ये मैंने सिखाया कितने लोगों को कि आप कॉल करके बोलो, जरूरी है ये बहुत।
बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है।
उसके बाद जहाँ पे कॉलर ट्यून की बात करते हैं, फॉर एग्जाम्पल अपन ऐसे गाना लगाएं, इतनी शक्ति हमें देना दाता, ये वाला गाना लगाएं, तो इसका मतलब ये कि हम भगवान पे भरोसा कर रहे हैं।
जी। हम्म।
मैंने अपनी कॉलर ट्यून लगाई थी, तू न जाने आसपास है खुदा। तो जो लोग भी कॉल करते थे उनको फेथ हो जाए कि कोई तो है भगवान हमारे साथ। तो एक गाना ये भी है कि ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं। तो आप अपनी मुश्किलों को बड़ा नहीं बनाना चाहते तो बिल्कुल मत बोलो। और कई लोग कहते हैं ये पैसा, ये पैसा, हाय मुसीबत, हाय मुसीबत। अब पैसा मुसीबत नहीं है, पैसा चाहिए। किसी के लिए पैसा मुसीबत है तो किसी के लिए नेमत है। और एक गाना याद आ रहा है, जैसे कहते हैं यार बिना चैन का, अरे अरे भाई आपको सिर्फ एक ही चीज के पीछे चैन नहीं है, बाकी तो बहुत दुनिया है आपके लिए, काम है, करियर है, फोकस करो अपने, बैलेंस करके चलो। तो यहाँ पे दूसरों को अपने से ज्यादा इंपॉर्टेंस देने की जरूरत नहीं है। लाइक ये मेरा थॉट नहीं है, मैं जनरली बात कर रही हूँ कि जिस जगह में जिस चीज को इम्पोर्टेंस देनी चाहिए दीजिए, लेकिन हर समय अगर इस तरह के गाने लगाएंगे तो किसी की लाइफ में नेमत और किसी की लाइफ में प्रॉब्लम।
एब्सोल्युटली। मैं मैं आपकी बात से एक्चुअली मैं हंड्रेड परसेंट एग्री भी कर रहा हूँ।
तो
कुछ दिन पहले मैं एक सेशन ले रहा था तो मैं वहाँ पर बात कर रहा था कि कुछ बहुत वक्त पहले मैं ना मैं गजलें बहुत सुनता था।
जैसे मुझे वो पावर ऑफ वर्ड्स के बारे में समझ में आया कि आप जो सुन रहे हो, आप जो महसूस कर रहे हो, ये कहीं ना कहीं आपके सबकॉन्शियस को बार बार रिप्रोग्राम करता है अलग अलग तरीके से।
जी।
तो कॉलर ट्यून्स हालांकि दूसरे लोग सुन रहे हैं, बट वो दूसरे लोग वो फीलिंग आपके लिए रख रहे हैं क्योंकि आप उन्हें सुन, सुना रहे हैं वो चीज़।
जी।
तो इसके लिए भी आपको बहुत केयरफुली वर्ड्स का, क्योंकि वर्ड्स ये सब, तो बहुत केयरफुली आपको अपनी कॉलर ट्यून्स भी चुननी चाहिए ताकि किसी तरह की ऐसी कोई नेगेटिव वाइब्रेशन ना जाए और वो आपकी लाइफ में अट्रैक्ट ना हो, मैनिफेस्ट ना हो।
मैनिफेस्ट ना हो और लोग आपके बारे में वो सोचने लगना लग जाए। जैसे आपने कह दिया कि आई एम नॉट वेल, तो वो दस लोग जिनके पास फोन गया कि नॉट वेल, तो वो दस से सौ में चली जाएगी वाइब्रेशन।
हाँ, कर,
तो कभी भी आपको गलत चीजें अपने बारे में लोगों का एटीट्यूड खराब नहीं करने देना चाहिए।
बिल्कुल सही, बिल्कुल।
हमेशा आप पॉजिटिव बोलो।
हम्म हम्म हम्म। मैम एक, एक और चीज़ मैं जानना चाहता हूँ, जैसे आ, है, ये भी मोबाइल से कनेक्टेड है, क्या ये मोबाइल का कलर, जैसे हालांकि अपनी आपने अपनी किताब में ना वो अ, शुभ रंग वगैरह बताया कि फेवरेट रंग कौन सा आपका अच्छा है, तो क्या मोबाइल का कलर या मोबाइल कवर का कलर भी फर्क पड़ता है?
बिल्कुल पड़ता है, क्योंकि देखो मेरा नंबर वन है तो मैं अपना रंग काले रंग का मोबाइल कभी नहीं लेती। और वैसे लोग काले रंग को प्रोफेशनल कलर मानते हैं। मुझे ये लगता है कि आपका जैसा नंबर के हिसाब से लकी कलर होता है, वो भी हम इस पॉडकास्ट में चार्ट देंगे। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि जैसे हम रेड कलर को ऑस्पिशियस मानते हैं, हम रेड से साइन करने के लिए बोलते हैं जब हम रिचुअल को फॉलो करने की बात करते हैं।
हाँ।
जैसे ग्रीन को हम जैसे जितने भी स्विच वर्ड्स लिखते हैं, अगर हम सिद्धि करते हैं तो पहले ग्रीन कलर से लिखते हैं।
हम्म।
हमेशा colours are definitely playing a big role. आपने ये लोगों से लेकर किसी के स्लोगन से लेकर किसी के टैगलाइन से लेकर आप जितने भी कलर्स देखते हैं लाइफ में, why so many brands are like uplifting day by day, वो कलर्स जो है उनके लकी कलर से बना है। और अगर आपके लोगो आपका लकी कलर से नहीं बना, या आपके हाथ में जो 24 घंटे आप चीज कैरी करते हो वही आपको डार्क डार्क एनर्जी दिख रही है, तो डेफिनेटली आपकी वाइब्रेशन चैनलाइज होने से रुकती है।
हम्म हम्म
तो आप ब्लॉक करते हो अपनी एनर्जीज को। जैसे आप वन है तो गोल्ड ले सकते हो, रोज गोल्ड कलर ले सकते हो, वाइट ले सकते हो जो आपके लिए फ्रेंडली है, रेड ले सकते हो। सो, इस तरह की, जैसे किसी के अंदर मेटल एलिमेंट तो मेटेलिक कलर्स आते हैं, वो ले लो आप। तो जरूरी नहीं होता, जैसे कई लोग काली गाड़ी ले लेते हैं, मंगल का रंग है उनका, मंगल का नंबर है नाइन नंबर है, काली गाड़ी ले ली तो वो गाड़ी का कलर भी उतना फ्रेंडली नहीं होता। तो यहाँ पे मोबाइल तो बहुत छोटी सी चीज़ है जो आप चौबीस घंटे हाथ में रखते हो, गाड़ी में तो फिर भी थोड़ी देर बैठते हो। So colour is also very very important. If you really want to grow in life तो अपने लकी कलर का ही हैंडसेट ले लो।
करेक्ट। मैम, आपने एक चीज़ मेरे को बताई थी अबाउट कि बहुत सारे लोग ना अलग अलग तरह का स्क्रीन सेवर लगा के रखते हैं। बेसिकली कोई कनेक्शन नहीं बनाते उससे, बेसिकली ऐसे ही रख लेते हैं, कोई भी स्क्रीन सेवर अपने फ़ोन में ऐसे ही लगा लेते हैं बिना उसका मतलब जाने या समझे।
जी,
तो आइडियली किस तरह का स्क्रीन सेवर होना चाहिए?
जो चीज आपको सबसे ज्यादा चाहिए उसका लगा लो।
अच्छा, विजन बोर्ड, विजन बोर्ड का या अपने सपनों का, अपने
विजन बोर्ड, ये आपके सपनों का विजन बोर्ड है जिसको आप 24 घंटे देखते हो। If you really want to be name and fame recognition चाहिए तो आप सन की पिक्चर लगा सकते हो, राइजिंग सन की पिक्चर लगा सकते हो।
ओके,
किसी को पैसा चाहिए, मैंने तो वही गॉडेस लक्ष्मी की पिक्चर लगा रखी है और मुझे तो उससे फायदा, मैं दिखा भी सकती हूँ आपको।
अच्छा,
<laughs> तो आपके विजन बोर्ड से समझ आता है, यानी मैं स्क्रीन सेवर को विजन बोर्ड बनाती हूँ।
ग्रेट,
यहाँ पे ना आप अपने आ, जैसे वन से लेकर नाइन नंबर तक का जो लकी होता है उसके हिसाब से भी आप अपना आ, अच्छा, एक तो ये होता है कि वन से लेकर नाइन तक, एक दूसरा ये होता है कि आपके गोल्स क्या है लाइफ में, आप पाना क्या चाहते हो।
हाँ,
और तीसरा ये होता है कि आ, इस समय में आपका प्रेजेंट एनर्जी आप किस चीज़ को देना चाहते हो, वो भी है।
अच्छा, ओके, ओके,
लाइक कुछ लोगों को जैसे अभी बेबी हुआ है तो बेबी के साथ अपनी वाइफ बॉन्डिंग मिलानी है, किसी की रिश्ता हुआ है तो रिश्ते के साथ आपको वो बनानी है, तो आप उनके साथ अपनी तस्वीर लगा सकते हो रिश्ता अच्छा करने के लिए।
उनका
इसीलिए ना मैंने अगर किसी का नंबर सेव किया है अपनी फ़ोन में, कभी भी जिनसे आप अपनी रिश्तों को बना के चलना चाहते हो, चाहे आपके पर्सनल हो चाहे प्रोफेशनल कनेक्शन हो, आप उनके आगे उस टाइप का हार्ट लगा दीजिए।
हम्म, अच्छा, ओके,
लाइक जैसे मेरे जितने भी क्लाइंट्स के नंबर्स हैं उसके आगे पर्पल हार्ट होगा।
हम्म, okay,
Purple is healing, spirituality, connection.
ओ, मैंने ये नहीं सोचा था। गुड,
जितने भी आपके पर्सनल रिश्ते हैं उनके आगे रेड हार्ट होगा।
हम्म,
लाइक इस तरह के आप बनाएं, जज्बातों से उनसे जुड़े, तभी आप उनके लिए अच्छा काम कर पाएंगे, तभी आप उनके लिए कुछ जज्बात क्रिएट कर पाएंगे, तो आपके लिए वो बहुत अच्छा हो। आप ये करके देखिए, जिंदगी बदल जाएगी पक्का से।
अमेजिंग, अमेजिंग। तो मैम एक, एक मैं थोड़ा सा वापस आ रहा हूँ, एक सवाल मेरे माइंड में बार बार आ रहा है कि अब जैसे क्या होता है कि बहुत बार ना लोग ना बहुत पुराने पुराने नंबर चला रहे हैं, वो बैलेंस करने की कोशिश तो कर रहे हैं बट वो बहुत पुराना नंबर, मतलब वो दस साल पुराना नंबर है या पंद्रह साल पुराना नंबर है, पाँच साल पुराना नंबर है, वो लोग ना चेंज नहीं करना चाहते उसको, तो वो, वो थोड़ा ना हेजिटेट करेंगे अबाउट कि उनको अपना नंबर चेंज करना है तो कि कैसे करें, बहुत डिफिकल्टी महसूस होती है, तो उनके लिए आप क्या कहना चाहोगे?
मेरे को ये लगता है कि ये हर इंसान का ये सवाल है, ये बहुत ही अच्छा सवाल आपने पूछा है, क्योंकि मुझे भी कोई एकदम से कोई बोलेगा कि इसको बदलो तो मुझे भी डिफ़िकल्टीज होगी, लेकिन जब मुझे इसकी वैल्यू पता लगी तो मुझे एक सोचना नहीं पड़ा दो बार भी, क्योंकि वाकई में हर दिन आप मान के चलिए पचास से सत्तर कॉल रोज आती है जिनके नंबर गड़बड़ है।
और अगर आप नंबर चेंज करते हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, बल्कि मेरे को ये भी बताना है कि पूरा का पूरा डाटा ट्रांसफर ना करके अपनी लाइफ में थोड़ा क्लटर फ्री करो। दिवाली आ रही है, उससे पहले अपना नंबर बदल के अपने जिंदगी में कुछ सफाई करो। जितना आप कम बोझा लेके चलेंगे उतना आपकी लाइफ आसान हो जाएगी। सो, पहली बात, पास्ट को डिलीट करके आगे फॉरवर्ड करो अपनी लाइफ को, क्योंकि जितना आप सही रखेंगे अपनी लाइफ में तो आज के बाद आप ये सोचो कि आप अपनी जिंदगी में अपने आप को हल्का कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, तरक्की कर रहे हैं, ग्रोथ की तरफ मूव हो रहे हैं। पहली बात, जिस ये जो पॉडकास्ट है, जो ये देख रहा है, उसकी जिंदगी में पक्का बदलाव आना है।
अमित, अमित।
तो वो बदलाव तभी आ पाएगा जब आप नंबर बदलेंगे। जब आपने ये सोच लिया कि ये तो मैं तो चल रहा हूँ, फर्क क्या पड़ रहा है, लेकिन फिर भी आप दो बार जरूर सोचेंगे। अगर आपका नंबर अच्छा नहीं है तो आप सेकंड थॉट जरूर देंगे और नंबर जरूर बदलेंगे। और इसमें आपका अच्छा, फिर लोगों को ये सवाल होता है कि बैंक में बदलना पड़ेगा, ये बदलना पड़ेगा। It's not difficult at all. Like recently मैंने, मेरा अभी कुछ वो जो कार्ड वार्ड बदली हो जाता है, तो, तो उसके चक्कर में मैंने कार्ड बदली किया अपना, मतलब बैंक कार्ड।
हम्म। हम्म।
तो हाँ, ऐसे कुछ भी एफर्ट नहीं लगता, आप सिंपल फोन करो, आपको नया कार्ड आ जाएगा, पुराना कार्ड।
एटीएम जाकर अप्लाई कर देता है, मोबाइल नंबर भी बैंक की जाने की जरूरत ही नहीं पड़ती।
करेक्ट।
एटीएम जाओ, वहीं से आप अपना रिक्वेस्ट डाल सकते हो मोबाइल नंबर चेंज का।
तो सब चीजें इतनी आसान होती है, हम मुश्किल बना लेते हैं सोच सोच के कि कब होगा, कैसे होगा।
हाँ। करेक्ट, करेक्ट।
तो इतना सोचने की जरूरत नहीं है, जो चीज करनी है कर दो।
हम्म।
शायद इसीलिए ये पॉडकास्ट आप इसलिए देख रहे हैं क्योंकि आपको भी सुधार की जरूरत है।
अमेजिंग। मैम, एक मेरा आखिरी क्वेश्चन है आपसे। आपकी, आपकी इस किताब को world book of records London में डाला गया है, ये अवार्ड इसकी, ये क्यों मिला आपका अवार्ड?
पहली बात, ये किताब जब पहले मेरी किताब आई थी, जो हमने पिछले पॉडकास्ट में भी दिखाई थी, mobile number can change your life और what is your तो वो किताब को इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड ने एक्सेप्ट किया था, बिकॉज ये बड़ी अनयूजुअल बुक टॉपिक है और इस पे लिखा है वर्ल्ड की पहली किताब।
What is mobile number, अच्छा, टॉपिक है, हाँ हाँ। हम्म।
तो ये पूरे वर्ल्ड में मोबाइल नंबर पे पहली बार किताब लिखी गई।
हाँ, पूरा
और उसके बाद अगर आप वर्ल्ड रिकॉर्ड की बात करते हैं तो इस बार जब मैंने बात की कि 24 साल के बाद इस टॉपिक पे कोई किताब नहीं आई, तो उन्होंने बोला 100% हम इसको अपने रिकॉर्ड में डालना चाहेंगे।
अमेजिंग, ओके, okay, okay.
तो आप उसका डॉक्यूमेंटेशन भेजो, कहाँ से आई, कैसे, ऑल्दो इसके पीछे भी 2 महीने लग जाते हैं, पर 100% वो आपकी हर चीज़ चेक करते हैं, इन बिटवीन कोई डाटा कुछ ऐसा लीगल प्रोसेस होता है पूरा, लेकिन उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया, इसके बारे में अपनी वेबसाइट पे डाला, उसके लिंक भी मैं आपको भेज दूंगी।
हम्म।
सो अगर समबडी वांट्स टू सच में वो भी वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड लेना चाहते हैं, किसी भी टॉपिक पे काम करना चाहते हैं, वो भी कर सकते हैं। तो वो वाला आर्टिकल भी जो उन्होंने मुझे दिया है, I will share with you.
Okay.
और इसके लिए मुझे ऐसा लगा मुझे इतना बड़ा ओलंपिक मेडल जैसा मेडल और सर्टिफिकेट मिला। No I was so happy and I am truly blessed honestly. और ये सारी चीज़ें कैसे, और मैंने ना जब मैं पिछली बार जब मेरे को बहुत सारे तीन golden book of world record और मिले हुए हैं, तब मैं सोचती थी कि मेरे को वर्ल्ड रिकॉर्ड भी लेना है। ये भी मैनिफेस्टेशन हुआ मेरा, वो आपके वर्कशॉप के बाद।
अमेजिंग, अमेजिंग, <laughs> thank you,
तो मुझे ये लगता है कि कहीं ना कहीं हमें उनको दिल से शुक्र करना चाहिए जो हमारी प्रोग्रेस में हमें रोज़ाना इस चीज़ का एहसास दिलाते हैं कि पावर है, एनर्जी आपके अंदर है, उठो, काम करो, चलो आगे।
अमेजिंग. तो मैम मुझे सच में एक नेक्स्ट लेवल ऑफ इंसाइट मुझे समझ में आई, क्योंकि जब हमने पहले पहले जब हमने पॉडकास्ट किया था तो हमने बहुत सारी चीज़ों के बारे में, नाम के बारे में, अलग अलग चीज़ों के बारे में हमने बात की थी। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये किताब एक सेल्फ हेल्प गाइड ही है लोगों के लिए, ताकि लोग अपनी डेट ऑफ बर्थ लोगों को पता होती है और Numerology, Mobile Numerology की मदद से इन दोनों के कॉम्बिनेशन से बैलेंस करके इस किताब की मदद से आसानी से कर पाएंगे।
एक और चीज़ बिल्कुल सही, एक और चीज़ बोलना चाहूँगी यहाँ पे कि इस बुक में एक और चैप्टर है, ऐड किया है, अगर आप स्पेसिफिकली कोई करियर में हैं तो आप अगर वो जैसे अगर आप पॉलिटिशियन बनना चाहते हैं तो फोर थ्री एट होना चाहिए, प्रॉपर्टी डीलर है तो टू फाइव एट होना चाहिए, अगर आप स्पिरिचुअलिटी में हैं तो थ्री फाइव सेवन होना चाहिए, अगर आप स्पोर्ट्स में जाना चाहते हैं तो टू सेवन सिक्स होना चाहिए, if you are a good teacher तो वन थ्री नाइन होना चाहिए, और टीचर को भी कमिटेड होना चाहिए इसलिए सिक्स होना चाहिए।
ओह हाँ, अच्छा, ओके ओके, हम्म
तो इसके पीछे हमने ऐसे बहुत सारे चीज़ें दी हैं जिसमें आप पर्टिकुलरली आपका कोई गोल है या विश है, आप ये करना चाहते हैं तो आप उस तरीके का नंबर लेना चाहिए आपको। पर यहाँ पे मैं वो सारे मिथ्स जो आप लोग सुनते आ रहे हैं, देखते आ रहे हैं, ये ना लो नया लो, जैसे कई लोग बोल रहे हैं वन और एट ना लो, पर वन और one zero eight is very auspicious number.
हाँ, वन जीरो एट तो बहुत ऑस्पिशियस है।
Same like I studied like so many numbers, जैसे सेवन एट सिक्स लोग बोलते हैं, लेकिन हमारे किसी किसी ने बोला ये नंबर नहीं लेना चाहिए।
हम्म अच्छा,
तो मुझे लगता है कि नंबर रिपीटेटिव ना लो, जैसे ट्रिपल सिक्स ना लो, ट्रिपल एट ना लो, ट्रिपल फाइव ना लो, बट कोई अगर ये कहता है टू फोर एट ना लो तो वो गलत है, लॉजिक नहीं है, क्योंकि किसी को रिश्ते अच्छे करने हैं तो टू भी चाहिए, लेजीनेस खत्म करना है तो फोर भी चाहिए, पैसा चाहिए तो एट भी आप लोगे ही लोगे।
हम्म। हम्म।
सो, ऐसा कोई अच्छा, हाँ एक और चीज़ यहाँ पे लोगों के दिमाग में बहुत होता है कि पर्टिकुलरली पहले ये नहीं कि बाद में ले, कहीं पे भी ले लो। अगर आप डेजर्ट पहले खाना चाहते हो तो पहले खा लो, क्या हो गया उस, it's your मन, it's your wish.
किससे कुछ नहीं correct, Correct, amazing ma'am. तो thank you so much ma'am आपके इतने वक्त के लिए। और सबसे इम्पोर्टेंट, मैं जब लास्ट टाइम हमारी बात हुई थी तो मैंने खुद आपसे बोला था कि मैं आपकी किताब का वेट करूंगा to read.
Ji,
Finally I have the copy now.
thank you so much.
<laughs>
And कहीं ना कहीं एक तरह से आपने भी इंस्पायर किया कि हम जल्दी से ये किताब लाएं, और मेरे मन में ये था कि Readers Book Club पे ही हमारी बुक लॉन्च हो, तो तहे दिल से बहुत शुक्रिया आपका।
हाँ, अमेजिंग,
और मैं ये कहूँगी कि इसी तरह से आप सभी को प्रेरित करते रहें और जल्दी से वेट कर रही हूँ थर्ड सेशन शुरू होने का।
Thank you.
अरे वो
Thank you ma'am, thank you so much ma'am आपके इतने सारे वक्त के लिए और इतनी अच्छी किताब के लिए। सो गाइज मैं इन सबके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और मैं डेफिनेटली चाहूंगा कि अगर आप भी कुछ इस तरह की नंबर्स अपनी लाइफ में देख रहे हैं, अपनी डेट ऑफ बर्थ में भी रिपीटेटिव नंबर आ रहे हैं और मोबाइल नंबर में तो आपने कोई स्पेशल नंबर लिया हुआ है या कुछ ऐसा नंबर लिया हुआ है जिसकी वजह से शायद थोड़ी सी दिक्कतें अटक रही हैं, आप अपनी लाइफ में अटके हुए हैं, तो I am sure about it with the help of this book, क्योंकि ये जो बिल्कुल आसान हिंदी में एक आपको मिल जाएगी किताब, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और I am sure about it आप इस किताब को पढ़ने के बाद अपने आप ही अपने मोबाइल नंबर को करेक्ट कर सकते हैं और ये जान सकते हैं कि किस तरह का नंबर आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, कौन सा कलर अच्छा रहेगा, कौन से आपके लकी नंबर होंगे, कौन से जो नंबर है जो आपको अवॉइड करने की जरूरत है। साथ के साथ मैम ने बताया, एक चैप्टर हमने वो भी दिया है जिसमें अगर आप किसी पर्टिकुलर प्रोफेशन में तो आपको किस तरह का नंबर रखना चाहिए ताकि आप अपनी लाइफ में और भी ज्यादा ग्रो कर सके। और इसके साथ साथ गाइज इसकी ये अभी तो हिंदी में है और जल्दी इसकी इंग्लिश कॉपी भी आने वाली है और but I am sure about it, जिस तरीके से इसको लिखा गया है, इतनी आसान हिंदी में लिखा गया है कि आपको हिंदी में भी दिक्कत नहीं आएगी और इंग्लिश में तो डेफिनेटली दिक्कत आएगी नहीं।
जी।
तो जब तक अगर इंग्लिश की कॉपी नहीं आती तो I would suggest everybody to buy this and refer this. आप इसको रेफर करो और अपनी लाइफ में इसको इंप्लीमेंट करो। So thank you so much ma'am. कोई फाइनल वर्ड्स आप बोलना चाहते हैं?
So thank you so much. एक जाते जाते बात कहना चाहूंगी, दिल की बात दिल से सुनो, दिल का करो, दिल से करो, दिल खोल कर हंसो, दिल खोल कर जिंदगी जियो। अगर कुछ दिल का ना हो तो दिल छोटा ना करो। मैं तहे दिल से आपको शुक्रिया करना चाहती।
Thank you ma'am. So thank you so much guys. अगर आप इसी तरह से चाहते हैं कि कोई बहुत अच्छी पर्सनैलिटी हमारे पॉडकास्ट पर आए और किसी किताब, किसी खास किताब के बारे में बात करें तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। जल्दी मिलते हैं और भी बेहतरीन पॉडकास्ट के साथ। Thank you so much.